राम आएंगे तो यंगे ना सजाएंगे धीप जला के दीवाली हम मनाएंगे धीप जला के दीवाली हम मनाएंगे राम खाएंगे तो हाथों से खिलाएंगे सब के साथ हम गाना चाहते हैं हम याद करते हैं जो इस देशी नहीं दुनिया में जहां भी सनातनी लोग हैं वो भी और जो सनातनी नहीं थे सनातन को समझ गए हैं वो भी एक ही बात कह रहे हैं कि मेरी जो बड़ी के भाग अब खुल जाएंगे राम आएंगे राम आएंगे आएंगे राम आएंगे राम आएंगे राम आएंगे राम आएंगे सारे सारे दुनिया के भाग अब जग जाएंगे राम आएंगे सारे दुनिया के भाग अब जाग जाएंगे राम आएंगे तो यंग ना सजाएंगे राम आएंगे तो यंग ना सजाएंगे दीप जला के दीवाली हम मनाएंगे दीप जला के दीवाली हम मनाएंगे राम खाएंगे तो हाथों से खिलाएंगे मेरे जन्मों मेरे जन्मों के पाप सारे धुल जाएंगे राम आएंगे गुरू रूप मेराम मेरे आएंगे माता पिता रूप मे भी राम आएंगे यह भूलना नहीं है यह याद रखिएगा कि राम इश्वर भी है राम मानों भी है राम स्रिष्टी भी है राम स्रष्टा भी है राम द्रिष्टी भी है राम द्रष्टा भी है राम के जीवन से कुछ चुरा लीजिए और थोड़ी थोड़ी मर्यादा को और बढ़ा लीजिए गुरु रूप मेराम मेरे आएंगे माता रूप मेराम मेरे आएंगे मेरे जन्मों के साथ सब जाक जाएंगे राम आएंगे ये जो शब्द है साद ये अपनी स्रद्धा लगी होते हैं भोज़कुरी में हमनी कह रहे हैं साद के साद लागल बटे बहुत साद से साद लागल है कि राम जी आई हैं राम जी के मंदिर बनी अजुध्या जी में अब तो अजुध्या जी सीदे एरपोर्ट बन गए और एरपोर्ट के नाम रखाईल महरसी बालमिकी अजुध्या था बालमिक जी ने राम को उतारा है तुलसिदास जी के लेकनी में सारा है हम गुरु भगतों के भाग जाग जाएंगे राम आएंगे हम गुरु भगतों के भाग जाग जाएंगे राम आएंगे एक बार दोनों हाथ उठाईएगा, सबके हाथ उठनेचे, सबके तालियां बजे, और सब लोग मिलके गाएंगे मेरी जोपड़ी के भाग सब जाक जाएंगे, राम आएंगे सियावर राम चंद्र भगवान की, सद गुरु देव भगवान की जय, धर्म की अधर्म का, प्राणियों में विश्व का, हमारे गुरु जी की सदा जय हो, जय हो, जय हो, जय हो, जय हो, जय हो, एक बार गुरु जी की, उस सारी बातों को याद करिए, जो हमारे आपके साथ वो पल बीतते हैं, हम तो गुरु जी को प्रणाम करते हैं, दंडवत प्रणाम करते हैं, लेकिन जब गुरु जी आपको गले से लगा लेते हैं, तब हमें विश्वास होता है, जो हम थोड़े दिर पहले कह रहे थे, पवन भाईया, भाईया, बापरे बाब, इकोन कुना हदादा, छोट भाई के भी भाईया कहल जला, राम जी ने कई बार कहा, लक्षमण भाईया बोलो न, रोवे ने रगुराई, ये इसने बहुत अच्छा एक बजन गाया गुरु जी, रोवे ने रगुराई, जब लक्षमण जी को शक लगती है, वैसे तो भोजपुरी जितने लोग आते हैं सबकाप पर हमरा बहुत, कई हमार दोस्त जिसे अभैस सिना जी तो करें, पंकश तिवारी आईल बाड़े, वो बहुत बिद्वान आदमी हमें गुरु जी, पंकश तिवारी, कहां बड़े पंकश, पंकश कहां गई और यहां रंजीत सिंग के देखा तानिहम गुरु जी, यह हमार बड़ा प्री भाई हमों, यह दिल्ली के हमों, वैसे तो बिहार के हमों, लेकि बिहार के लोग बहुत दिल्ली वाला हो गिलवाटिया, अच्छा यह बलिया के हमों, वो बिहारे में आवे लागे, तो मेरे तरफ से प्रणाम करिए गुरु जी को, गुरु जी यह बहुत गुणी व्यक्ति हैं, और गाजीपुर के पार